हे गाइस देखो लास्ट वर्किंग डे में आप लोगों ने देखा कि रिलायंस के स्टॉक्स में कितनी बड़ी तेज़ी देखने को मिली। अपॉर्चुनिटी लोगों को दिख रहा होगा। केवल एक छोटी सी खबर ने हुआ कुछ नहीं, एक्चुअल में कुछ हुआ है क्या? कुछ भी नहीं हुआ है, मतलब जो जैसा था वैसा ही है। केवल एक छोटी सी खबर ने रिलायंस के शेयर में आप लोगों ने देखा कितनी बड़ी तेज़ी देखने को मिली। सोचो कितना, अगर हम उसको अमाउंट में लेके चलते हैं तो कितना हज़ार करोड़ का उनको जो है मतलब जो है इंक्रीमेंट देखने को मिला होगा। उस तरीके से टाटा ग्रुप में TCS में TCS में वहाँ पर मैंने ऊपर डेट भी लिखा हुआ है थंबनेल पे आप देख सकते हैं, में भी धमाका होने वाला है 12 अप्रैल 2023। तो ये डेट याद रखिएगा, बहुत दूर तो है नहीं है क्योंकि एक तारीख तो हो ही चुका है, ठीक है। आज के डेट में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ शाम को तो और 10 दिन बचे हैं। और हाँ, आपको बेनिफिट तभी मिलता है किसी चीज़ का जब उस स्टॉक को कुछ दिन पहले से ही आप खरीद के रखोगे। तो अगर आप सोच रहे हो कि इसी डेट के, इसी जब 12 अप्रैल होगा उसी डेट में मैं स्टॉक को खरीदूंगा या जो भी करूँगा, तो सोचो कि फिर फिर मौका नहीं मिलने वाला, तब तक हाथ से निकल चुका होगा मौका। अगर आप लोग ध्यान दीजिएगा तो रिलायंस सबसे बड़ी कंपनी है इंडिया का और TCS भी सबसे बड़ी कंपनी है, लेकिन IT sector में है कि नहीं है। इसके बाद आता है इन्फोसिस। तो TCS का भी काफ़ी अच्छा एक्सपोजर आपको देखने को मिल जाएगा। किसमें? निफ्टी में। लास्ट वर्किंग डे में तो यूँ ही अगर आप देखोगे तो ये स्टॉक्स में भी दो से ढाई परसेंट तक का आपको तेज़ी देखने को मिला है यहाँ पर, जो कि इसका हाई बना हुआ था 3200 का। और इसका अगर आप देखोगे तो ऑल टाइम जो हाई बोला जाता है वो three thousand eight hundred thirty five rupees का, और इसका टारगेट 4000 से भी ऊपर है। मतलब ये जो आपको प्राइस जो देखने को मिल रहा है, ये जो वो वहाँ ऊपर से गिरा हुआ है, इसको आप एक मौका भी समझ सकते हो। देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप बड़ी-बड़ी कंपनी है वहाँ पर देखोगे तो वहाँ पर भी गिरावट है, छोटी कंपनी है वहाँ पर भी गिरावट है। तो कम से कम आप बड़ी कंपनी पे भरोसा कर लो, आने वाले दिनों में बड़ी तेज़ी देखने को मिलने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए एक्सेंचर कंपनी के बारे में तो आप लोगों को पता ही होगा, वर्ल्ड की सबसे बड़ी IT company आपको देखने को मिलता है। एक्सेंचर का जब रिजल्ट आया था तो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रिजल्ट आया था और रेवेन्यू भी बढ़ता हुआ नज़र आया है। और एक्सेंचर ने भी बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉय हैं जिनको निकाले हैं ताकि इनका कॉस्ट कट हो पाए और मार्जिन बढ़ पाए, और जो कि इन्होंने मार्जिन को भी थोड़ा बहुत बढ़ाया है। तो एक्सेंचर का रिजल्ट बहुत ही अच्छा था। अब एक्सेंचर के ऊपर इतना डिस्कस क्यों कर रहे हो? देखिए एक्सेंचर क्या है कि IT sector का एक बहुत बड़ी कंपनी है। तो जब बड़, बहुत बड़ी कंपनी अच्छा परफॉर्म करती है तो ये माना जाता है Market के अकॉर्डिंग कि और भी जो IT company है वो भी अच्छा परफॉर्म करने वाली है, ऐसा माना जाता है। तो अगर आप देखोगे TCS, Tata consultancy service, जो टाटा ग्रुप की कंपनी देखने को मिली है, पहले TCS के बारे में जान लो। आपको स्टेट बैंक पे भरोसा है, लोगों को बहुत ज़्यादा भरोसा है। आपको एनएससी पे भरोसा है, एनएससी जो बोला जाता है national stock exchange, national stock exchange को जितने सॉफ्टवेयर चाहिए और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज अगर चलता है तो वो चलता है केवल TCS की वजह से। TCS ने ही सारा सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कर रखा।
याद रखिएगा, इंडिया का इतना बड़ा स्टॉक मार्केट वो किसके ऊपर भरोसा रखता है, तो वो TCS के ऊपर भरोसा रखता है। इंडिया का इतना बड़ा बैंक जिसका नाम है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इसके सारे ए टू जेड छोटे से बड़े सारे सॉफ्टवेयर, मतलब इसके अंदर जो भी इस्तेमाल किया जाता है अगर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के तौर पर अगर आप देखोगे सॉफ्टवेयर के तौर पर, तो वो TCS का ही सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करती है कंपनी स्टार्टिंग से। इतना बड़ा दबदबा है TCS का। और ये मैं बड़े-बड़े लोगों का नाम क्यों ले रहा हूँ, ये, ये बस इस वजह से बता रहा हूँ, ये इतने बड़े प्लेयर के साथ काम करती है तो छोटे-छोटे प्लेयर्स तो बहुत बड़े आपको देखने को मिल जाएंगे। माइक्रोसॉफ्ट, गूगल हो जाते हैं, तो ये तो बाहर की जो कंपनी है एप्पल, ये सभी लोगों के साथ भी मिलके काम करती है। तो इतनी बड़ी TCS कंपनी है, तो आप ये मत देखो कि भाई ये पाँच हज़ार रुपये का शेयर दो हज़ार हो गया, आप ये देखो कि इतनी अच्छी कंपनी है और ये इतना बड़ा डिस्काउंट में देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर बताया जा रहा है आपको जाना पड़ता है कंपनी इन्फॉर्मेशन में। कंपनी इन्फॉर्मेशन में जाओगे तो थोड़ा टाइम लगता है, ये ओपन होता हुआ नज़र आएगा बोर्ड मीटिंग में। तो यहाँ पर बताया जा रहा है ये नए वेबसाइट में ओपन हुआ है, एक मिनट मैं सही से दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो बोर्ड मीटिंग में अगर आप जाओगे तो यहाँ पर इन लोगों ने डेट दिया है ट्वेल्व अप्रैल 2023। तो यहाँ पर इन लोगों ने फाइनेंशियल रिजल्ट और डिविडेंड की बात की है। यहाँ पर देख लो, फाइनेंशियल रिजल्ट और डिविडेंड की बात की है इन्होंने। तो रिजल्ट भी आने वाला है और डिविडेंड भी देखने को मिलेगा। कंपनी फाइनल डिविडेंड दे रही है और याद रखिए कंपनी तभी आपको डिविडेंड देती है जब कंपनी को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हो रहा हो। डिविडेंड का मतलब क्या होता है? Extra part, extra part of profit. Company जब एक अच्छा प्रॉफिट करती है तो उसमें से अपने शेयर होल्डर्स को कुछ एक्स्ट्रा बोनस के टाइप में कुछ कैश देती है। अगर ये चाहे तो ये कंपनी ये कैश रख सकती है अपने फ्यूचर रिजर्व के लिए या फिर किसी डेवलपमेंट के लिए या रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए भी ये कंपनी रख सकती है, लेकिन नहीं, एक्सपेंसेस के लिए भी रख सकती है, लेकिन नहीं, ये कंपनी शेयर होल्डर्स को देना चाहती है पैसा, डिविडेंड। तो ये डेट याद रखिएगा जहाँ पर फाइनेंशियल रिजल्ट, रिजल्ट अगर बहुत तगड़ा आया तो और भी जो छोटे छोटे small cap mid cap company है उनका भी रिजल्ट काफ़ी अच्छा होने का उम्मीद रहेगा फिर। और ये जो क्वार्टर रिजल्ट आ रहा है यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये क्वार्टर रिजल्ट आते आते मुझे लगता है कि अक्टूबर के एक दो महीने इधर या एक दो महीने उधर निफ्टी बॉटम बना देगा और उसके बाद बहुत बड़ी रैली देखने को आपको मिल जाएगी। तो आप तैयार बिल्कुल रहिएगा, कभी भी कुछ भी हो सकता है। अमेरिका की बात करते हैं तो लास्ट वर्किंग डे में यहाँ पर 1.26% तक का तेज़ी देखने को मिला और उसके पहले भी अगर आप देखोगे तो पिछले पाँच दिनों में 3% तक का तेज़ी देखने को मिला है अमेरिका में। सबसे बड़ी चीज़, गिरावट नाम की कोई चीज़ नहीं है। पिछले एक सालों से केवल चार परसेंट ही गिरा हुआ है। पिछले पाँच सालों से अगर आप देखोगे तो ये केवल थोड़ी सी ही गिरावट आपको देखने को मिलेगी। देख लीजिए, थोड़ी सी ये जो गिरावट था यहाँ से ये रिकवर हो गया है बाज़ार। तो अगर इंटरेस्ट रेट कट होना स्टार्ट हुआ तो डाउ जोन्स में बहुत बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी और उसकी वजह से मतलब वर्ल्ड के मार्केट को भी काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट देखने को मिलेगा फिर। अब देखो, मैं अमेरिका को इस वजह से ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ क्योंकि ज़्यादातर जो IT company है ना वो उधर ही काम करती है।
उधर ही काम करती है। तो अगर अमेरिका में सब कुछ पॉजिटिव हो जाता है तो ये इनका जो रेवेन्यू है ना ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, नेट प्रॉफिट बढ़ जाएगा, क्योंकि जितनी IT company अगर आप देखोगे तो वो इंडिया में कम, बाहर ज़्यादा काम करती है। तो इस वजह से बाहर के मार्केट को समझना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक देखने को मिल रहा है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।